पिछले एपिसोड में हमने देखा था ये सब फारवे आइलैंड आए हुए थे प्रोजेक्ट म्यू के लिए, जहां इनों पर ग्राउडन और कायोगर जो हैं हमला कर रहे होते हैं। और अब इस एपिसोड का एक्सप्लेनेशन करना शुरू करते हैं। और आपने इसका पिछला एपिसोड नहीं देखा हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके ज़रूर देखना। उसके बाद ये रेड आउटफिट वाला बंदा कहता है यह लेजेंडरी पोकेमोन जिसने कि ज़मीन को बनाया। फिर ये लड़की कहती है ये है समुद्र को रूल करने वाला लेजेंडरी पोकेमोन कायोगर जिसने कि समुद्र को बनाया है और ये कभी कभार ही दिखता है। उसके बाद कायोगर जो है वो इन पर हमला करने लगता है और फिर हमें रेड टीम का सीन दिखाया जाता है। उसके बाद जो ग्राउडॉन है वो इन पर हमला करने लगता है फायर ब्लास्ट की मदद से। उसके बाद ये रेड आउटफिट वाला बंदा अपने पोकेमोन को कहता है लाइटनिंग स्पीड का यूज करो और फिर ये पोकेमोन अपना हमला यूज करने लगता है, लेकिन ये पोकेमोन जो है फिर से वापस चला जाता है। उसके बाद ग्राउडॉन जो है वो अपना हमला स्टार्ट करता है और रेड आउटफिट वाला बंदा अपने पोकेमोन को कहता है आइस हार्ट का यूज करो और ये अटैक जो है वो ग्राउडॉन को जाके लग जाता है। और जो गैरी है वो कहता है ये ग्राउंड टाइप का ये सुपर इफेक्टिव मूव है, लेकिन जो ग्राउडॉन है उसको कुछ भी फर्क नहीं पड़ा होता है। उसके बाद ग्राउडॉन जो है वो फायर ब्लास्ट का यूज करने लगता है और ये बंदा जो है अपने पोकेमोन को डार्क पल्स यूज करने को कहता है, लेकिन जो डार्क पल्स है वो काफी वीक होता है और फायर ब्लास्ट इसकी तरफ जाने लगता है। और फिर ये रेड आउटफिट वाला बंदा जो है वो अपने पोकेमोन को पकड़ लेता है और ये दोनों एक पत्थर से जाके टकरा जाते हैं। और तभी जो ग्राउडॉन है वो अपना हमला स्टार्ट कर देता है, लेकिन गैरी बीच में आ जाता है और फिर वो बोतल से पानी फेंक देता है, जिससे कि जो ग्राउडॉन है वो शांत हो जाता है और फिर वो यहाँ से चला जाता है। और जो गैरी है वो उससे पूछता है क्या तुम ठीक हो, और ये रेड आउटफिट वाला बंदा कहता है इस ग्राउडॉन में कुछ तो अजीब है। उसके बाद हमें ब्लू टीम का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कायोगर जो है वो इन पर आइस बीम का यूज कर रहा होता है और ये लड़की कहती है उससे बचो और फिर हाइड्रो पंप का यूज करो, और जो कायोगर है वो भी हाइड्रो पंप यूज कर देता है और जिससे कि इस पोकेमोन को काफी डैमेज पड़ता है। और फिर जो कायोगर है वो अपना अटैक यूज कर रहा है। फिर यहाँ पे ये लड़की कहती है ये नहीं हो सकता, ये अपना ओरिजिन पल्स यूज कर रहा है। उसके बाद वो जो है वो फायर स्मोक का यूज करता है कायोगर को अपनी तरफ अट्रैक्टिव करने के लिए, लेकिन जो कायोगर है वो अपना अटैक मार देता है जैसे कि थोड़ा पीछे जाके गिरते हैं। और फिर जो कायोगर है फिर से अटैक करने लगता है और जो ग्रोकी है वो एक हैमर बना लेता है अपने स्टिक से और जो है कायोगर को मार देता है और जो कायोगर है वो शांत हो जाता है और फिर वो यहाँ से जाने लगता है। फिर ये लड़की कहती है क्या तुम ठीक हो गो और टोक्यो। उसके बाद ये लड़की कहती है चलो इसका पीछा करते हैं, आखिरकार ये कहाँ तक ही जाएगा। उसके बाद ये सब जो है इसका पीछा करने लगते हैं। उसके बाद जो गो है वो ग्रोकी को thanks बोलता है उसकी जान बचाने के लिए, और जो रेड टीम है वो भी इस पोकेमोन को फॉलो कर रही होती है। उसके बाद ये दोनों अलग अलग रास्ते से एक जगह पर ही आ जाते हैं जहाँ पे कायोगर और ग्रोडोन जो है वो आपस में मिल जाते हैं। और फिर हमें पता चलता है ये जो पोकेमोन है ये म्यू है और ये सब म्यू को देखकर काफी चौंक जाते हैं। उसके बाद जो म्यू है वो एक डायमंड शेप के पत्थर पे बैठा होता है और घूम रहा होता है। उसके बाद यहाँ पर जितने भी सारे पत्थर होते हैं वो सब चमकने लगते हैं। इन सब पत्थरों के चमकने से यहाँ पे जितने भी सारे पोकेमोन होते हैं वो इन पत्थरों की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं और इन पत्थरों के पास आ जाते हैं।
उसके बाद ये सब भी जो है इस पत्थर के पास आ जाते हैं। उसके बाद जो म्यू है वो इन सबको सपना दिखाने लगता है। फिर हमें गो दिखाया जाता है जो कि अंतरिक्ष में होता है और फिर हमें दिखाया जाता है पहले गैलेक्सी बनती है, उसमें से फिर एक यूनिवर्स बनता है और यूनिवर्स के बाद हमारी पृथ्वी बनती है, जहाँ पर कि एक स्टोन जो है वो इस धरती पे जाके गिरता है, जिससे कि जमीन और पानी बनता है। उसके बाद कहीं दूर से जो है रिक्वाजा आ रहा होता है जो कि गो को टक्कर मार देता है और गो फिर धरती की तरफ गिरने लगता है। उसके बाद जो गो है वो समुद्र में जाके गिरता है, जहाँ पे हमें प्राचीन काल के काफी सारे पोकेमोन दिखाए जाते हैं। उसके बाद गो जो है वो म्यू के साथ हवा में उड़ते हुए इस आइलैंड पे आ जाता है। उसके बाद इन सब का जो सपना है वो टूट जाता है और फिर ये एक साथ खड़े होते हैं। उसके बाद ये लड़की कहती है ये जो पत्थर है वो हमारी गैलेक्सी के बनने से पहले के हैं और फिर ये इस पत्थर को टच कर देती है, जिससे कि जो पत्थर की रोशनी है वो खत्म हो जाती है और धीरे धीरे बाकी सारे पत्थर भी ऐसे ही हो जाते हैं। उसके बाद ये लड़की कहती है मुझसे ये गलती से हो गया, मुझे माफ करना। उसके बाद यहाँ पर जितने भी सारे पोकेमोन है वो इस कारण से जो है आपस में ही लड़ने लगते हैं और उसके बाद जो म्यू है इन सबको लड़ते हुए देखता है और फिर ये दोनों अटैक करते हैं, जिससे कि जो कुछ पार्टिकल्स हैं वो म्यू को जाके लग जाते हैं और फिर जो म्यू है वो भी जोश में आ जाता है। उसके बाद जो म्यू है वो भी एक थंडर शॉक मार देता है जो कि इन सारे पोकेमोन को जाके लगता है और उसके बाद ये दोनों जो है वो अपने लेजेंडरी पोकेमोन को बाहर बुला लेते हैं। उसके बाद ये बंदा कहता है डार्क पल्स का यूज करो और ये लड़की कहती है फोकस ब्लास्ट का यूज करो और ये अटैक जो है म्यू को मार देते हैं, लेकिन थंडर शॉक जो है वो इन अटैक को काटते हुए इन पोकेमोन को जाके लग जाता है। उसके बाद ये मैं बता देता हूँ, ये मेरी फीलिंग है। फिर जो म्यू है वो कहता है मैं बताता हूँ कहकर लेना किसे कहते हैं और फिर उसके बाद जो म्यू है वो अपने अटैक यूज कर देता है और फिर ये अटैक जो है इन पोकेमोन को जाके लगते हैं, लेकिन ये पोकेमोन जो है इन अटैक से लड़ते रहते हैं और ये दोनों पोकेमोन ही इस अटैक को ज्यादा देर तक रोक नहीं पाते और उसके बाद ये दोनों पोकेमोन जो है वो डिफीट हो जाते हैं। उसके बाद ये दोनों ही अपने पोकेमोन को वापस बुला लेते हैं और उसके बाद ये तीनों ही अपने पोकेमोन को बाहर भेजते हैं। उसके बाद जो गो है वो गैरी से बोलता है तुम क्या करने वाले हो, जहाँ पे गैरी कहता है हम इससे लड़कर इसको हराने वाले हैं। उसके बाद जो गो है वो कहता है लेकिन जो म्यू है वो हमारे साथ खेल रहा है बस। उसके बाद गो जो है वो अपने सिंडरेस को बाहर बुला लेता है और टोक्यो अपने गार्ड वॉल को। उसके बाद जो म्यू है वो एक जायंट शैडो वॉल बना लेता है और इस अटैक को इन सारे पोकेमोन की तरफ फेंक देता है और फिर ये सारे पोकेमोन भी अपने अपने अटैक यूज करने लगते हैं, लेकिन कहाँ म्यू की पावर और कहाँ ये सारे पोकेमोन, जिससे कि ये जो सारे पोकेमोन है वही ढेर हो जाते हैं। उसके बाद ये सब जो है वो अपने पोकेमोन को वापस बुला लेते हैं। फिर जो गो है वो कहता है प्लीज तुम शांत हो जाओ, मैं तुम्हें पहले की तरह देखना चाहता हूँ लेकिन इस तरह नहीं। उसके बाद ये सब जो है वो अपने दूसरे पोकेमोन को चुनते हैं और बाहर भेजते हैं और फिर ये रेड आउटफिट वाला बंदा कहता है हमें सिर्फ इसको रोकना है, नहीं तो ये पोकेमोन जो है वो एक खतरे में आ जाएंगे। और गो कहता है ये कैसे हो सकता है। फिर ये सब पोकेमोन जो है वो म्यू पर अटैक करने लगता है और म्यू भी इन पर अटैक करता है और फिर हमें गो दिखाया जाता है जहाँ पर कि ये सारे पोकेमोन हार रहे होते हैं धीरे धीरे। उसके बाद हमें फ्लैशबैक में दिखाया जाता है जो गो है वो ऐसे मिल रहा होता है और फिर जो गो है वो कहता है हाँ मैं इसको कर कर रहूंगा। उसके बाद जो गो है वो कहता है सुनो म्यू, क्या तुमने मुझे पहचाना, हम बड़े दिनों बाद मिले हैं। और जो म्यू है वो उसे थोड़ा याद करने की कोशिश करता है और जो गो है वो बताता है हम याद है मैं जब छोटा था जब मैं तुमसे मिला था, क्योंकि मैंने तुम्हें जब से देखा है मुझे तब से ही तुम में दिलचस्पी होने लगी है और मैं तभी से सोच रहा हूँ कि मैं तुमको फिर से कैसे देख पाऊंगा, इसलिए मैंने तुम्हारे बारे में काफी रिसर्च करी, मेरी दुनिया में आने की वजह भी तुम ही हो।
और इसी कारण से मैं ऐसे भी मिला और मैंने काफ़ी सारे रीजनों में भी सफ़र किया सिर्फ तुम्हारे लिए। इसी कारण मैंने सभी प्रकार के पोकेमोन के बारे में भी सीखा और आज जो कुछ भी मैं हूँ वो सिर्फ तुम्हारी वजह से। और मैं तुम्हें काफ़ी कुछ बताना चाहता हूँ अगर हम फिर से कभी मिले। उसके बाद जो म्यू है वो हाइपर बीम का यूज़ करने लगता है। उसके बाद गो बोलता है तुम मुझे बताओ हम दोबारा कब मिलेंगे और इस सब के लिए मैं तुम्हारा शुक्रिया करता हूँ। और फिर जो हाइपर बीम है वो अचानक से ही गायब हो जाता है और ये सब जो है वो चौंक जाते हैं। उसके बाद जो म्यू है वो शांत हो जाता है और फिर ये इन सब घायल पोकेमोन की तरफ देखता है और उसके बाद जो म्यू है वो एक अटैक करता है जिससे ये सारे पोकेमोन जो है वो हील हो जाते हैं और जो पत्थर हैं वो फिर से चमकने लगते हैं, जिससे कि ये सारे पोकेमोन जो है वो काफी खुश हो जाते हैं। उसके बाद म्यू इन सब को इस जगह पर टेलीपोर्ट कर देता है। फिर ये लड़की कहती है क्या मैं ये मानूं गेम ओवर हो गया? और मैं तुम्हें बता दूं ये लड़की वही कह रही है जब शुरुआत में वो बोला था म्यू जो है वो इनकी कह के ले रहा होता है, वो सिर्फ मजाक मजाक में खेल रहा होता है इनके साथ। उसके बाद गो जो है वो म्यू को दोबारा से शुक्रिया कहता है और फिर वो कहता है हम दोबारा से मिलेंगे और उसके बाद वो हाथ को आगे की तरफ कर देता है जिससे कि जो म्यू है वो उसके हाथ पर आकर बैठ जाता है। उसके बाद ये सब चौंकते हुए इसको हैरानी से देखने लगते हैं। उसके बाद जो म्यू है वो टेलीपोर्ट हो जाता है और यहाँ से गायब हो जाता है और जो गो है वो कहता है आज था मेरे हाथ में म्यू। उसके बाद हमें चांद को दिखाया जाता है और फिर बादल घिरने लगते हैं और फिर यहाँ पर जो है बारिश हो जाती है। उसके बाद पीछे से आवाज आती है विंटर का सीजन आ गया और दुर्भाग्य से हमारी खोज यहीं पर खत्म होती है और हमने इससे काफी कुछ सीखा और हमें म्यू का रहस्य भी पता चला और हमने सुपरनोवा और गैलेक्सी बनते हुए देखा। क्या पता स्पेस और स्टार का जन्म पोकेमोन के रहस्य से जुड़ा हो सकता है। और ये बंदा कहता है हाँ वास्तव में ये सब हो सकता है। उसके बाद इन सब का जाने का समय हो जाता है और ये कहता है हम आपका धन्यवाद करते हैं हमारे दी प्रोजेक्ट म्यू में जुड़ने के लिए। उसके बाद ये तीनों जो है इन तीनों को thank you बोलते हैं और फिर ये सब यहाँ से जाने लगते हैं। उसके बाद ये तीनों गो, गैरी और टोक्यो आपस में मिलते हैं और फिर ये अपने अपने अलग अलग रास्ते पे चले जाते हैं। उसके बाद जो गो है वो किसी को कॉल मिला रहा होता है और ये वही सीन होता है जब एस वर्ल्ड चैंपियन बना होता है और वो सो रहा होता है, तब उसके रोटोम फोन पे फोन आता है जहाँ पर कि वो कॉल जो है वो गो का हो रहा होता है और फिर ये जो एपिसोड है वो यहीं पे खत्म हो जाता है।
To change your.